गाइस br rank का न्यू सीज़न कब का आ चुका है, लेकिन अभी तक अगर आप लोगों ने ग्रैंड मास्टर नहीं लगा पाया है, या अभी तक आप लोग एक भी बार ग्रैंड मास्टर नहीं लगा पाए हो तो आज मैं आपको टॉप थ्री ऐसे करेक्टर कॉम्बिनेशंस के बारे में बताऊँगा जिनका यूज़ करके आप बहुत ही जल्दी ग्रैंड मास्टर लगा पाओगे।
तो
और गाइस रियली इन करेक्टर कॉम्बिनेशंस को यूज़ करके मेरे नूबड़े दोस्त भी ग्रैंड मास्टर लगा लेते हैं। तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो करेक्टर कॉम्बिनेशन एकदम बेस्ट रहने वाले हैं। तो गाइस फ़र्स्ट नंबर पे आता है अपना ये करेक्टर कॉम्बिनेशन जिसमें नंबर वन पे आपको एक्सियान करेक्टर को रखना है, नंबर टू पे आपको कायरोस करेक्टर को रखना है, नंबर थ्री पे आपको मिगुल करेक्टर को रखना है और गाइस नंबर फोर्थ पे यहाँ पे आपको लूना करेक्टर को रखना है। अब गाइस इस क्लिप में देखो, यहाँ पे मैंने अपनी एक्टिव पावर को ऑन किया और उसके बाद जैसे ही मैंने यहाँ पे एनिमी पे रस मारा और मैंने जैसे ही उसको किल किया तुरंत से जो मेरे एक्सियान करेक्टर की एबिलिटी थी वो भी रीसेट हो गई और यहाँ पे जो मैंने मिगुल करेक्टर को लगा रखा था उसकी हेल्प से मेरे को दो सौ ईपी मिली, जिससे मेरा जो कायरोस करेक्टर था वो एक्टिव हो गया।
है।
और गाइस जो हमने लूना करेक्टर लगा रखा था इससे मेरी गन का रेट ऑफ़ फायर इंक्रीज हुआ, जिससे मैंने एनिमी को इजीली फिनिश कर दिया।
या
और गाइस जो हमारा ये एक्सियान करेक्टर था इसकी एबिलिटी भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे जैसे मैंने इसकी एक्टिव पावर को ऑन किया तुरंत यहाँ पे मेरे को 60 सील्ड पॉइंट्स मिले, जिससे जब एनिमी मेरे को डैमेज दे रहा था तो यहाँ पे मेरी एचपी नहीं कटी, यहाँ पे पहले सील्ड पॉइंट्स कटे, यानी एनिमी के पास तो 200 एचपी थी पर मेरे पास यहाँ पे 260 एचपी हो गई थी ये 60 सील्ड पॉइंट्स को मिला के। तो गाइस आप समझ सकते हो ये करेक्टर कॉम्बो कितना ज्यादा पावरफुल है। और गाइस आपको भी ये करेक्टर कॉम्बो एक बार यूज़ करके जरूर से देखना चाहिए, क्योंकि गाइस रियली इस करेक्टर कॉम्बिनेशन को मैं भी बहुत ज्यादा यूज़ करता हूँ। और गाइस मैं इस करेक्टर कॉम्बिनेशन को यूज़ करके अच्छे खासे किल्स भी निकाल पाता हूँ, जिससे मेरे को अच्छा खासा प्लस भी मिलता है। इसके बाद गाइस मैं आपको दूसरा करेक्टर कॉम्बिनेशन बताता हूँ, लेकिन उससे पहले तुम्हारे भाई ने एक न्यू चैनल बनाया है जिसपे क्राफ्ट लैंड मैप की वीडियोस देखने को मिलेगी, तो उसको या तो मैं कमेंट में पिन कर दूंगा या डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दूंगा। तो अगर आपको क्राफ्ट लैंड बूट्स खेलना पसंद है तो गाइस आप लोग उसको सब्सक्राइब कर सकते हो। तो गाइस दूसरे नंबर पे आता है अपना ये करेक्टर कॉम्बिनेशन, जिसपे नंबर वन पे आपको सेंटेनियो करेक्टर को रखना है, नंबर टू पे आपको मारो करेक्टर को रखना है और नंबर थ्री पे आपको वोल्फरा करेक्टर और गाइस नंबर फोर्थ पे यहाँ पे आपको फिर से लूना करेक्टर को रखना है, क्योंकि गाइस लूना करेक्टर एक बेस्ट करेक्टर है जो गन का रेट ऑफ़ फायर इंक्रीज कर देती है। के बाद गाइस आपको किसी ऊँची जगह पे लैंडिंग करनी है, जैसा कि देख सकते हो यहाँ पे मैं इस घर पे लैंडिंग कर रहा हूँ। और गाइस यहाँ पे उतरने के बाद जो अपना ये सेंटेनियो करेक्टर है इसके पुतले को नीचे फेंकेंगे, क्योंकि इसकी एबिलिटी यही है, आप इसके पुतले को नीचे फेंक के लूट करके मस्त ऊपर आ सकते हो। और गाइस यहाँ पे जो अपना मारो करेक्टर है ये आपका लॉन्ग रेंज में ज्यादा डैमेज देगा और जो बोल्फरा करेक्टर है ये आपका हेडशॉट डैमेज इंक्रीज कर देगा। और लूना करेक्टर की एबिलिटी मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, ये आपकी गन का रेट ऑफ़ फायर इंक्रीज करती है। गाइस मैंने आपको इन करेक्टर की एबिलिटीज बता दी, तो अभी आप लोग यहाँ पे देखो ऊंची जगह पे उतरने का क्या फायदा मिलेगा। यहाँ पे आप जितनी भी एनिमीज देखोगे वो सारी की सारी डैमेज है। और यहाँ पे अगर आप लोग देखोगे तो यहाँ पे मैं इजीली उनको किल कर दे रहा हूँ। और गाइस यहाँ पे मैं चार पांच किल्स इजीली निकाल देता हूँ। गाइस आप इस करेक्टर कॉम्बिनेशन को लगा के किसी ऊंची जगह पे उतर के मस्त कैंपिंग भी कर सकते हो और गाइस अच्छे खासे किल्स भी निकाल पाओगे। के बाद गाइस तीसरे यानी लास्ट नंबर पे आता है अपना ये करेक्टर कॉम्बिनेशन, इस पे नंबर वन पे आपको तासुआ करेक्टर को रखना है, नंबर टू पे हाई ऑटो और नंबर थ्री पे आपको इस पे भी लूना करेक्टर को रखना ही रखना है, क्योंकि गाइस ये रेट ऑफ फायर इंक्रीज करती है। और फोर्थ नंबर पे आपको जोटा करेक्टर को रखना है। गाइस इस करेक्टर कॉम्बिनेशन को यूज तो बहुत से बंदे करते हैं पर उनको इसका सही यूज करना नहीं आता। गाइस वो पहले ही तासुआ करेक्टर का यूज कर देते हैं, जिससे उनके पास बचने के लिए कोई चांस नहीं होता। अगर गाइस आप इस करेक्टर कॉम्बिनेशन को कुछ इस तरीके से यूज करते हो जैसे यहाँ पे मैंने किया है, यहाँ पे एनिमी मेरे को जैसे ही डैमेज देता है तुरंत से ही यहाँ पे मैं एक बाल डालता हूँ और गाइस तासुआ करेक्टर का यूज करता हूँ और यहाँ पे मैं एक इनहेलर का यूज करता हूँ और फिर से तासुआ करेक्टर का यूज करता हूँ और एनिमी को इजीली फिनिश कर देता हूँ और एनिमी बिल्कुल शॉक्ड रह जाता है। और उसके साथ ही यहाँ पे एक एनिमी और होती है, मैं उसको जैसे ही डैमेज देता हूँ तुरंत से ही वो भी मेरे को डैमेज देता है। और गाइस यहाँ पे जैसे ही मेरी एचपी कम होती है तुरंत से ही यहाँ पे हाई ऑटो करेक्टर की एबिलिटी एक्टिव हो जाती है, जो कम एचपी पे ज्यादा डैमेज देता है। गाइस हाई ऑटो करेक्टर की एबिलिटी यही है। और गाइस लूना करेक्टर गन का रेट ऑफ फायर इंक्रीज कर देती है, जिससे मैं उसको जैसे ही फिनिश करता हूँ तुरंत से ही यहाँ पे जो अपने जोटा करेक्टर को लगा रखा है उसकी हेल्प से यहाँ पे मेरी जो एचपी है वो भी रिकवर हो जाती है। गाइस इस करेक्टर कॉम्बिनेशन में जो अपना तासुआ करेक्टर है वो मेन रोल प्ले करता है, तो इसकी एबिलिटी को आपको बिल्कुल सही टाइम पे यूज करना है, ना तो पहले यूज करना है और ना ही बाद में। तो गाइस यही थे अपने top three best character combinations for B R rank. तो गाइस आप लोग मेरे को कमेंट में बताओ आप इनमें से कौन सा करेक्टर कॉम्बिनेशन यूज करने वाले हो। बाकी गाइस वीडियो से अगर आपको कुछ सीखने को मिला है या वीडियो पसंद आया तो वीडियो के लिए एक लाइक एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना और साइड वाला जो बेल आइकन है उसको जरूर से ऑल पे डाल देना ताकि हमारी न्यू न्यू वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक आती रहे।